दोस्तों, हमारे दिमाग का काम है सोचने का, दिल का काम है खून को पंप करने का, वहीं आंतों का काम है भोजन को पचाने का। तो फिर लीवर का क्या काम है? लीवर शरीर रूपी परिवार का वो सदस्य है जिसके बारे में किसी को भी ठीक से जानकारी नहीं होती है कि आखिर वो काम क्या करता है। लेकिन जिस दिन लीवर बीमार पड़ता है तो परिवार का सारा का सारा काम धरा का धरा रह जाता है। दोस्तों, लीवर हमारे शरीर का वो ऑर्गन है जिसके कटने पर वह वापस से पूर्ण रूप में आ जाता है। मतलब उसमें पुनरुद्भवन की क्षमता कूट कूट कर भरी हुई होती है। एक एक्सपेरिमेंट में ये देखा गया है कि लीवर का 70 परसेंट हिस्सा काटने के बाद बचा हुआ 30 परसेंट हिस्सा कुछ दिनों में 100 परसेंट हो जाता है। मतलब इसमें सेल डिवीजन बहुत फास्ट होता है। लीवर का काम एक फैक्ट्री की तरह या कहें सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट की तरह या हम कह सकते हैं लॉजिस्टिक सेंटर की तरह ये काम करता है या फिर इनका मिला-जुला रूप हो सकता है। दोस्तों, हमारा लीवर पोर्टल वेन के साथ हमारे पाचन तंत्र से जुड़ा होता है और इसी वेन से यहाँ पर तकरीबन 80 परसेंट ब्लड का सप्लाई होता है। बाकी बचा हुआ 20 परसेंट ब्लड हेपेटिक आर्टरी से आता है, जो हार्ट से कनेक्ट होती है, जहां ऑक्सीजन का अमाउंट अच्छा होता है। दोस्तों, यदि हम लीवर का स्ट्रक्चर जूम करके देखें या माइक्रोस्कोप में उसको जूम करके देखें तो उसमें हेक्सागोनल संरचना पाई जाती है। इसे हेपेटिक ग्लोब्यूल कहते हैं, जो संख्या में तकरीबन 10 लाख के आसपास होती हैं। दोस्तों, लीवर हमारे शरीर का इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है, जो सबसे बड़ा होता है और जिसका वजन तकरीबन डेढ़ किलो के आसपास होता है, जो कि बॉडी में राइट साइड में सुरक्षित रहता है। इसके रंग की यदि हम बात करें तो ये डार्क ब्राउन होता है या फिर कह सकते हैं रेडिश ब्राउन होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें हमेशा 13 परसेंट ब्लड भरा रहता है। ये कुफ्फर सेल्स और हेप्टिक सेल से बना होता है, जिनके खराब होने से हेपेटाइटिस रोग हो जाता है। दोस्तों, हम जो भोजन लेते हैं उसमें उपस्थित अच्छे और बुरे सारे तत्व लीवर में ही पहुंचते हैं और यहीं पर वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को प्रोसेस किया जाता है, जिससे बॉडी को एनर्जी मिलता है।
यहीं पर दोस्तों आंतों के बैक्टीरिया, पुराने ब्लड सेल्स भी पहुंचते हैं, जो ब्रेकेज होने के बाद बिलीरुबिन नामक पीला पदार्थ बनाते हैं और इसी के रीजन से हमारा पेशाब का कलर पीला होता है। दोस्तों, हमारा लीवर बड़ा ही मेहनती काम करता है। ये खून के अंदर की गंदगी को साफ करता है और टॉक्सिक पार्टिकल्स को एब्जॉर्ब करके उनको डिस्ट्रॉय करने का काम करता है, मतलब उनको ख़त्म कर देता है। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति शराब का सेवन करता है तो लीवर उसको पहले एसिटिक एसिड में कन्वर्ट करता है और फिर उसको पानी और सी ओ टू में तोड़ देता है। दोस्तों, लीवर का एक और इम्पॉर्टेंट काम पित्तरस का निर्माण करना। ये प्रतिदिन लगभग एक लीटर पित्तरस का निर्माण करता है, जो कि गाल ब्लैडर में सुरक्षित रहता है या स्टोर रहता है और ज़रूरत पड़ने पर भोजन को पचाने के लिए छोटी आंत में टाइम टू टाइम इसको भेज दिया जाता है। मतलब छोटी आंत में उपस्थित वसा को तोड़ने का काम करता है, मतलब उसको सरल अणुओं में कन्वर्ट कर देता है। दोस्तों, गाल ब्लैडर में कभी-कभी कंसंट्रेशन बढ़ने से पथरी या स्टोन की समस्या बन जाती है। ऐसा किडनी में भी हो सकता है। यदि आप गाल ब्लैडर स्टोन और किडनी स्टोन से संबंधित वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप चैनल पर जाकर वॉच कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो करके वॉच कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियोस बहुत ही डिटेल में बनाए गए हैं और प्रत्येक वीडियो को कम से कम पाँच लाख लोगों द्वारा देखा जा चुका है। दोस्तों, फिर से बात करते हैं लीवर के बारे में। देखिए, यदि आप लीवर से बहुत ज़्यादा काम करवाएंगे तो बेशक ये थक जाएगा और बीमार हो सकता है, इसलिए बीच-बीच में आप इसे आराम देते रहें। दोस्तों, लीवर का काम अब आप जान गए होंगे, शरीर को डिटॉक्सिफाई करना है। लेकिन यदि इसे रोजाना शराब से ही मुलाकात करनी पड़ेगी तो यह ज़्यादा दिनों से संभाल नहीं पाएगा और ये शराब को फैट के रूप में कन्वर्ट करना स्टार्ट कर देगा। यदि आप वाइन लेते हैं या फिर यूँ कहें शराब का सेवन करते हैं तो तकरीबन आपको एक महीने का गैप दे देना चाहिए, तो हमारा लीवर वापस से ठीक से काम करना स्टार्ट कर देता है। दोस्तों, लीवर ज़रूरत के हिसाब से कार्बोहाइड्रेट को सप्लाई करता है और बची हुई एक्स्ट्रा को फैट में कन्वर्ट कर देता है, जिससे बॉडी में एक्स्ट्रा फैट डिपॉजिट हो जाता है, जिससे शरीर में मोटापन आ जाता है। फैट के बढ़ने पर लीवर फैट को भी धीरे-धीरे कोलेस्ट्रॉल में बदलना स्टार्ट कर देता है, जिससे हमारी वेन्स ब्लॉक हो सकती हैं।
इसलिए आपको ज़्यादा फैट नहीं लेना चाहिए, मतलब आपको घी और तेल अवॉइड करना चाहिए। साथ ही आपको चिकनी चीज़ों का इस्तेमाल भी कम कर देना चाहिए। दोस्तों, लीवर शरीर की सेल्स को ज़िंदगी देने के लिए या यूँ कहें ज़िंदा रखने के लिए ग्लूकोज को रिलीज़ करता है, जो हमको भोजन से मिलता है, और उसके बाद यदि एक्स्ट्रा बचता है तो उसे ग्लाइकोजन में बदलकर स्टोर कर लेता है। और जब कभी आप फास्ट करते हैं या फिर किसी कारण से खाना नहीं ले पाते हैं तो ये वापस से ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करके सेल को देता रहता है। दोस्तों, कई बार कंडीशन ऐसी आती है कि शरीर में ग्लाइकोजन खत्म होने लगता है, तो लीवर क्या करता है, प्रोटीन और फैट को तोड़कर ग्लूकोज बना लेता है और सेल्स को देता रहता है, जिससे शरीर को एनर्जी मिलता है। दोस्तों, लीवर का एक और ख़ास बात है, ये माँ के पेट में पल रहे बच्चे में खून का निर्माण करता है, साथ ही ब्लड में शुगर कंट्रोल करता है, खून का थक्का बनाता है और विटामिन्स संग्रहण का काम भी करता है। दोस्तों, हेपेटाइटिस में लीवर में वायरस आ जाता है जो लीवर को डैमेज कर देता है, जिससे लीवर काम करना बंद कर देता है और व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। ये तीन तरीके का हो सकता है, हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी। तीनों प्रकारों में तीन अलग-अलग वायरस होते हैं जो लीवर को बुरी तरीके से डैमेज करते हैं। इसी कारण से हेपेटाइटिस का हम लोग टीका लगवाते हैं। दोस्तों, पीलिया में भी लीवर का काम होता है। शरीर में डेड आरबीसीज मतलब बाइल जूस में बिलीरुबिन का निर्माण ज़्यादा हो जाता है, जो ब्लड में जाकर के मिल जाता है। इसका रंग पीला होने के कारण हमारा पूरा शरीर पीला हो जाता है। दोस्तों, आज के लेक्चर में आशा करते हैं आपको लीवर से संबंधित कार्य समझ आए होंगे। यदि ऐसा है तो आप इस वीडियो को कम से कम एक लाइक ज़रूर करें और आप चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही आप बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपको नए वीडियोस मिलते रहेंगे। Thanks for watching.